Hi everyone, welcome to Exam IQ. Exam IQ की इस वीडियो में जेएसएससी और जेपीएससी के लिए झारखंड GK का एक प्रैक्टिस सेट शुरू करते हैं। तो एक प्रैक्टिस सेट संख्या पंद्रह है। इससे पहले चौदह प्रैक्टिस सेट अपलोड हो चुके हैं, अगर नहीं देखे हैं तो प्ले लिस्ट में जाके देख सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं जेएसएससी और जेपीएससी के लिए झारखंड GK का प्रैक्टिस सेट। तो उनमें अति महत्वपूर्ण सवालों का कलेक्शन तैयार किया गया है जो आने वाले एग्जाम के लिए महत्वपूर्ण है। तो चलिए शुरू करते हैं बिना देर किए हुए। तो पहला सवाल है, तो पलामू जिले का प्रशासनिक मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो पलामू जिले का प्रशासनिक मुख्यालय पूछा है कहाँ पे है? डाल्टनगंज, लातेहार, गढ़वा, पलामू। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए डाल्टनगंज में। तो पलामू जिले का प्रशासनिक मुख्यालय कहाँ है? डाल्टनगंज में। और पलामू जी जिले से संबंधित एक सवाल पिछले वीडियो में बताए थे, तो पलामू जिले की स्थापना कब हुई? तो इसका आंसर कमेंट करके कमेंट बॉक्स में दीजिए। दूसरा सवाल देख लेते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन से जिले का नाम का शाब्दिक अर्थ लौह खनन का केंद्र है? तो लौह खनन का केंद्र का शाब्दिक अर्थ क्या होता है? लोहरदगा, बोकारो, हजारीबाग, रांची। तो इसका सही आंसर है लोहरदगा। तो लोहरदगा जिले का शाब्दिक अर्थ है लौह खनन का केंद्र। ऑप्शन ए इसका सही है। आगे देख लेते हैं, अठारह सौ तैंतालीस में झारखंड के वर्तमान गुमला जिले को बिशनपुर प्रांत के अधीन लाया गया था, जिसे आगे चल करके क्या नाम प्रदान किया गया था? रांची, बोकारो, गिरिडीह, धनबाद। तो इसका सही आंसर है रांची। तो अठारह सौ तैंतालीस में झारखंड के वर्तमान गुमला जिले को बिशनपुर प्रांत के अधीन लाया गया था, जिसे आगे चल के रांची नाम प्रदान किया गया था। तो ऑप्शन ए इसका सही है। आगे देख लेते हैं, पारसनाथ पहाड़ कौन से जिले में स्थित है और यह झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है? तो गिरिडीह, दुमका, देवघर, सिंहभूम। तो पारसनाथ पहाड़ से कुछ सवाल बनते हैं जो जेएसएससी और जेपीएससी में प्रायः पूछे जाते हैं। तो पारसनाथ पहाड़ कौन से जिले में है? तो ये पूछ सवाल क्या हो, हो जाएगा? गिरिडीह जिले में है, सही आंसर हो जाएगा। और यह झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है। जब बोल दिया कि झारखंड की सबसे ऊंची चोटी है तो इसकी ऊंचाई महत्वपूर्ण हो जाती है। तो इसकी ऊंचाई कितनी है? तो तेरह सौ पैंसठ मीटर है। तो कितनी है? तेरह सौ पैंसठ मीटर। अगर फीट में बात करें तो कितनी है? तो चौवालीस सौ अस्सी फीट। तो दोनों महत्वपूर्ण है। तो, तो और पारसनाथ की पहाड़ जो है कौन से धर्म से संबंधित है? जैन धर्म से संबंधित है। और पारसनाथ पहाड़ को तो सम्मेद शिखर भी बोला जाता है। आगे देखते हैं, इनमें से झारखंड के किस जिले को पाला का घर के नाम से जाना जाता है? पलामू, देवघर, हजारीबाग, दुमका। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो पाला के घर के नाम से झारखंड के कौन से जिले को जाना जाता है? तो ऑप्शन ए हो जाएगा पलामू। तो पलामू को पाला के घर के नाम से भी जाना जाता है। तो ऑप्शन ए इसका सही है। ओलचिकी पांडुलिपि का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? तो ओलचिकी लिपि का आविष्कार किसके द्वारा किया गया था? रघुनाथ मुर्मू, बिरसा मुंडा, गणेश देवस्कर, रघुनाथ महतो। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तो ओलचिकी लिपि, ओलचिकी लिपि का आविष्कार रघुनाथ मुर्मू के द्वारा किया गया था। तो ओलचिकी लिपि क्या है? तो संथालों की लिपि है। तो संथालों की लिपि क्या है? ओलचिकी, जिसके आविष्कारक पंडित रघुनाथ मुर्मू थे। तो ऑप्शन ए इसका सही है। आगे देख लेते हैं, वर्ष 2015 में शिक्षा के लिए झारखंड सेवा रत्न पुरस्कार किसने जीता था? तो 2015 में झारखंड सेवा रत्न पुरस्कार किसको मिला था? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? निशा चौधरी को। तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं। तो झारखंड के निम्नलिखित व्यक्तियों में से पद्मश्री पुरस्कार प्राप्तकर्ता कौन नहीं है? तो पद्मश्री पुरस्कार किसको नहीं मिला है? ऑप्शन के अनुसार मनीष कुमार, अशोक भगत, रामदयाल मुंडा, परशुराम मिश्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा मनीष कुमार। तो मनीष कुमार को पद्मश्री पुरस्कार नहीं मिला है, लेकिन अशोक भगत, परशुराम मिश्र और रामदयाल मुंडा को पद्मश्री पुरस्कार मिल चुका है। और अशोक भगत से परशुराम मिश्र, रामदयाल मुंडा से सवाल पूछे जाते हैं कि इनको पद्मश्री पुरस्कार मिला है कि नहीं। आगे देख लेते हैं। तो बैगा जनजाति कौन से क्षेत्र में नहीं पाई जाती है? तो नहीं पाई जाती ये पूछा है। लातेहार, रांची, सिंहभूम, हजारीबाग। तो इसका सही आंसर हो ऑप्शन ए लातेहार में। लेकिन रांची, हजारीबाग और सिंहभूम के इलाके में बैगा जनजाति का प्रसार है, लेकिन लातेहार में नहीं है। तो दुमका जिले के अंतर्गत प्रखंडों की संख्या कितनी है ये पूछा है। दस, सात, नौ, पाँच। तो दुमका जिले के अंतर्गत प्रखंडों की संख्या टोटल है दस, तो दस प्रखंड है। और दुमका जिला जो है और दुम संथाल परगना का मुख्यालय भी दुमका में ही स्थित है। तो पश्चिमी सिंहभूम जिले का जिला मुख्यालय कौन सा है? तो पश्चिमी सिंहभूम जिले का जिला मुख्यालय कौन है? चाईबासा, जमशेदपुर, खूंटपानी, झींकपानी। तो पश्चिमी सिंहभूम जिले का जिला मुख्यालय चाईबासा है और पूर्वी सिंहभूम जिले का जिला मुख्यालय जमशेदपुर हो जाएगा। और पलामू का जिला मुख्यालय डाल्टनगंज। तो चतरा जिले का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? तो चतरा जिले का एरिया कितना है ये पूछा गया है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तीन हज़ार सात सौ छः किलोमीटर, तीन हज़ार सात सौ छः किलोमीटर स्क्वायर चतरा जिले का कुल भौगोलिक क्षेत्रफल है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आगे देख लेते हैं। अर्जुन मुंडा ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? तो अर्जुन मुंडा ने झारखंड के मुख्यमंत्री के रूप में कितनी बार सेवा की है? तीन बार, दो बार, एक बार, चार बार। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तीन बार। तो अर्जुन मुंडा झारखंड में तीन बार मुख्यमंत्री के पद की शपथ ले चुके हैं। और अर्जुन मुंडा कौन से क्षेत्र से बिलोंग करते हैं? खरसावां विधानसभा क्षेत्र से। और अर्जुन मुंडा के साथ शिबू सोरेन भी है, जो तीन बार झारखंड के मुख्यमंत्री रह चुके हैं। और ये सवाल आईआरबी में पूछा भी जा चुका है। तो विधानसभा के चुनावों में ये आपके लिए सवाल है। तो झारखंड में अब तक कितनी 2000 यानी झारखंड राज्य का निर्माण 15 नवंबर 2000 के बाद हुआ, तो उसके बाद अब तक कितनी बार झारखंड में विधानसभा चुनाव हो चुका है? पाँच बार, छः बार, तीन बार, चार बार। इसका आंसर आपको कमेंट करके आपको कमेंट बॉक्स में देना है, आपके लिए है ये सवाल।
तो झारखंड में तीसरी बार किस वर्ष राष्ट्रपति शासन लागू हुआ था? तो झारखंड में कितनी बार राष्ट्रपति शासन लागू हो चुका है? तो अभी तक झारखंड में राष्ट्रपति शासन तीन बार लागू हो चुके हैं। पहली बार कब लागू हुआ था? उन्नीस जनवरी 2009 को पहली बार लागू हुआ था। और लेकिन पूछा है तीसरी बार कब लागू हुआ है? तो तीसरी बार कब लागू हुआ था? जनवरी 2013 में। तो ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो झारखंड में तीन बार राष्ट्रपति शासन लगा है, पहली बार उन्नीस जनवरी 2009 को, दूसरी बार 2010 में और तीसरी बार जनवरी 2013 में। आगे देख लेते हैं, इनमें से कौन सी रबी फसल झारखंड में उगाई जाती है? तो झारखंड में उगाई जाने वाली रबी फसल कौन सी है? चना, मक्का, बाजरा, मूंगफली। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? आप यहाँ देखेंगे तो झारखंड में मक्का भी उगाया जाता है, बाजरा भी उगाया जाता है, लेकिन मक्का और बाजरा जो है रबी की फसल नहीं है, बल्कि ये खरीफ की फसल है। लेकिन रबी की फसल में चना हो जाएगा, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो इनमें से कौन सा प्रमुख औद्योगिक क्षेत्र सरकार द्वारा वर्गीकृत नहीं है? तो सरकार द्वारा वर्गीकृत औद्योगिक क्षेत्र कौन सा नहीं है? आदित्यपुर औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण जमशेदपुर AIDA, Bokaro industrial area development authority Bokaro BIDA, Ranchi औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण रायडा एंड जमशेदपुर औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण जमशेदपुर जायडा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। तो जमशेदपुर औद्योगिक क्षेत्र विकास प्राधिकरण सरकार द्वारा औद्योगिक क्षेत्र की मान्यता प्राप्त नहीं है, लेकिन आइडा, बायडा और रायडा जो है सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त औद्योगिक क्षेत्र है। तो ऑप्शन डी इसका सही हो जाएगा। सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त औद्योगिक क्षेत्र कौन सा नहीं है? तो जायडा। तो दलमा वन्यजीव अभ्यारण्य के चारों ओर निम्नलिखित पहाड़ियों से में से कौन सा है? तो दलमा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है चारों तरफ पहाड़ियों से घिरा हुआ है। तो कौन सा पहाड़ी है? दलमा हिल्स, हिमालय, चेरू, मन्नार। तो इसका सही आंसर है दलमा हिल्स। तो दलमा वन्यजीव अभ्यारण्य जो है दलमा पहाड़ी से घिरा हुआ है, तो ऑप्शन ए इसका सही हो जाएगा। और दलमा अभ्यारण्य कहाँ पे है? जमशेदपुर में स्थित है। उन्नीस सौ इक्यानवे में बोकारो जिले की स्थापना के लिए गिरिडीह जिले से कितने ब्लॉक लिए गए थे? दो, तीन, छः, आठ। तो बोकारो जिले की स्थापना कब हुई थी? उन्नीस सौ इक्यानवे में। लेकिन बोकारो जिले के निर्माण कौन से जिले को अलग करके किया गया था? गिरिडीह और साथ में कौन था? धनबाद। तो गिरिडीह और धनबाद जिले को अलग करके बोकारो जिले का निर्माण उन्नीस सौ इक्यानवे में हुआ। लेकिन पूछा है तो गिरिडीह जिले के कितने ब्लॉक लिए गए थे? तो गिरिडीह जिले के छः ब्लॉक लिए गए थे बोकारो जिले को अलग करते टाइम। तो चतरा जिला कौन से राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? तो चतरा जिला कौन सा राष्ट्रीय राजमार्ग पर स्थित है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या निन्यानवे और एक सौ, ऑप्शन ए सही हो जाएगा। और चतरा का भौगोलिक क्षेत्रफल कितना है? सैंतीस सौ छः किलोमीटर स्क्वायर।
और चतरा में कौन सा अभ्यारण्य है? लावालौंग अभ्यारण्य चतरा। तो झारखंड के किस मंदिर में सावन का प्रसिद्ध मेला लगता है? तो सावन का प्रसिद्ध मेला झारखंड के कौन से मंदिर में लगता है? महाकालेश्वर मंदिर, शिव मन-, शक्ति मंदिर, महाकाल मंदिर, वैद्यनाथ मंदिर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए वैद्यनाथ मंदिर। तो वैद्यनाथ मंदिर देवघर में झारखंड में सावन का मेला लगता है। और वैद्यनाथ मंदिर किसका मंदिर है? शिव मंदिर है। और कहाँ पे है? देवघर में। और इसके वैद्यनाथ मंदिर के निर्माणकर्ता कौन थे? इस, इसके निर्माता पूरनमल थे। और पूरनमल जो थे कौन से राजवंश के शासक थे? गिद्धौर राजवंश के शासक थे। आगे देख लेते हैं, गणेश देवस्कर ने कौन सी किताब को लिखा था जो अंग्रेजों ने प्रतिबंधित किया था? तो गणेश देवस्कर द्वारा लिखित किताब कौन सा है जो अंग्रेजों ने बैन किया था? कुंजवाना, खेरवार वीर, देशेर कथा या स्वराज लूट गया। तो इसका सही आंसर है देशेर कथा। तो देशेर कथा किसके द्वारा लिखा गया था? गणेश देवस्कर के द्वारा, जिसको अंग्रेजों ने बैन किया था। और स्वराज लूट गया किसकी प्रमुख रचना है? राम नारायण सिंह। तो राम नारायण सिंह की रचना है स्वराज लूट गया, लेकिन अंग्रेजों ने बैन किसको किया था? देशेर कथा, जो गणेश देवस्कर के द्वारा रचित है। आगे देख लेते हैं, दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना किस आयु वर्ग के युवाओं को लक्षित करता है? तो दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना कौन से आयु वर्ग के युवाओं के लिए है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? पंद्रह से पैंतीस, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। तो पंद्रह साल से पैंतीस साल के लिए युवाओं के लिए दीनदयाल उपाध्याय ग्रामीण कौशल योजना है, तो ऑप्शन सी सही है। आगे देख लेते हैं, तो योजना बनाओ अभियान भारत सरकार के किन दो कार्यक्रमों का विलय का नतीजा है? तो योजना बनाओ अभियान जो है भारत सरकार के कौन से दो कार्यक्रमों का विलय का नतीजा है? तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? तो देर ना करते हुए सही आंसर की बात करते हैं तो मिशन अंत्योदय और ग्राम पंचायत विकास योजना, तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो योजना बनाओ अभियान कौन सा योजना का विलय हुआ है? तो मिशन अंत्योदय और ग्राम पंचायत विकास योजना, तो ऑप्शन ए इसका सही है। आगे देख लेते हैं, तो निम्नलिखित में से कौन सा संजीवनी परियोजना के बारे में सत्य नहीं है? तो संजीवनी परियोजना के बारे में चार कथन दिया है, तो उनमें से एक कथन गलत है, वही गलत की कथन की पहचान करना है, सत्य नहीं है। तो संयुक्त देयताएं, देयताएं समूह के गठन और कार्यान्वयन के लिए संजीवनी, संजीवनी परियोजना को भी जनादेश दिया गया है, तो यही कथन गलत है और बाकी बात तीन कथन जो है सही है। तो तीन कथन सही कथन भी देख लेते हैं संजीवनी परियोजना के बारे में। एस एच जी के अंतर्गत परिवारों की सार्वभौमिक बीमा और उनकी उच्च स्तरीय मंडल को सुनिश्चितता।
एसएचजी को सहारा देना ताकि उनकी आजीविका क्रियाओं का उत्तरदायित्व उठाकर उनकी वर्तमान आमदनी के उन्नयन में किया जा सके। सामुदायिक संसाधन विकास की सहायता से कार्यकार गांवों में एसएचजी की क्षमता निर्माण। आगे देख लेते हैं, किस वर्ष खूंटी जिले को रांची से अलग किया गया था? तो खूंटी कौन से साल नया जिला बना था ये पूछा गया है। तो खूंटी जिले का निर्माण 2007 में हुआ था और खूंटी जिले के साथ एक और जिला बना था, कौन था? रामगढ़। तो खूंटी और रामगढ़ जो है जिसका निर्माण 2007 में हुआ था। एक पूरा नाम बोला है M M J S S A का पूरा नाम क्या है? तो M M J S A का पूरा नाम मुख्यमंत्री मुख्यमंत्री जननी शिशु सुरक्षा अभियान। तो ऑप्शन बी सही हो जाएगा। तो मुख्यमंत्री जननी शिशु सुरक्षा अभियान M M J S S A का पूरा नाम हो जाएगा। तो ऑप्शन बी सही है। आगे देख लेते हैं, भौगोलिक क्षेत्रफल की दृष्टि से झारखंड में सबसे बड़ा वन्यजीव अभयारण्य कौन सा है? तो एरिया के मामले से सबसे बड़ा वन्यजीव अभयारण्य झारखंड कौन सा है? लावालोंग अभयारण्य कहाँ पे है? चतरा में। महुआ टांड़ कहाँ पे है? लातेहार में। दलमा कहाँ पे है? सिंहभूम में। हजारीबाग अभयारण्य कहाँ पे है? हजारीबाग में। तो इनमें से सबसे बड़ा कौन है? तो लावालोंग अभयारण्य चतरा में जो है सबसे बड़ा अभयारण्य है झारखंड का भौगोलिक दृष्टि से। तो ऑप्शन ए इसका सही है। तो झारखंड निवेश केंद्र कहाँ पे स्थित है? नई दिल्ली, रांची, जमशेदपुर, बोकारो। ये सवाल पहले भी बताया गया था। तो झारखंड निवेश केंद्र जो है झारखंड से बाहर नई दिल्ली में स्थित है। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो ये थे जेएसएससी और जेएसएससी के लिए झारखंड से बनने वाले कुछ महत्वपूर्ण सवाल जो आने वाले एग्जाम की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण है। अगर थैंक्स फॉर वॉचिंग, मिलते हैं अगले वीडियो में।